सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो विकास चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, टेक्नो विकास चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं कोई tech news नहीं लाया हूँ, एक छोटी सी अपडेट है UC BROWSER के बारे में। UC BROWSER को शायद भारत में बैन किया जा सकता है। आपको भी पहले शायद पता होगा कि पहले भी इस UC BROWSER पर आरोप लग चुके हैं कि ये हम लोगों के पर्सनल डाटा को जो है वो लीक कर देता है। पर अब नई कहानी ये है कि ये भारत के यूजर्स के डाटा को चाइनीज सर्वर पर सेंड कर देता है। यानी जैसे ही UC BROWSER on होता है वैसा ही चाइनीज सर्वर से कनेक्ट हो जाता है। आपकी सारी जानकारी जैसे कि फ़ोन नंबर हो गया, आपकी लोकेशन हो गई, ब्राउजिंग हिस्ट्री हो गई, यानी सब चीज़ भेज देता है ये चाइनीज सर्वर पर। और इसके बारे में जो आरोप लगाए गए हैं यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो में 2015 में लगाया था, लेकिन अब फिर से ये कहानी निकल कर आई है कि भारत सरकार ने चाइनीज कंपनियों के कान पकड़ने शुरू कर दिए हैं। यहाँ पर भारत के सीनियर IT minister ने कहा है कि जितने भी आरोप लगे हैं अब UC BROWSER की सर्वर की जाँच होनी शुरू हो जाएगी। Centre for development of advanced computing CDAC को, यानी हैदराबाद में, और उनसे पूरी तरीके से कहा गया है कि आप इसे चेक कीजिए, अगर इसमें कोई फॉल्ट पाया गया तो हम UC BROWSER को पूरी तरीके से बैन कर देंगे india में। और इसके अलावा जो सीनियर IT officer हैं UC BROWSER को मेल भी किया था, उसका रिप्लाई में UC BROWSER ने कोई भी मेल नहीं लिखा, मतलब कि साफ है कि वो हमारा डाटा को लीक कर रहा है। और इसके बाद अगर कोई भी फॉल्ट पाया जाएगा तो UC BROWSER को पूरी तरीके से भारत में बैन कर दिया जाएगा। और UC BROWSER के बारे में और भी कुछ बातें बता देता हूँ आपको कि मार्केट में लगभग 48.66% जो है वो कवर कर रखा है UC BROWSER ने, और इसके india में 100 मिलियन से ज़्यादा यूजर हैं मंथली। इसके अलावा ये google chrome के बाद दूसरा सबसे बड़ा यूज़ किया जाने वाला UC BROWSER है। तो दोस्तों आपको ये पता चल गया होगा कि रीज़न क्या है UC BROWSER को भारत में बैन करने का। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और क्या ये सही कदम है भारत सरकार का, या फिर आप लगातार UC BROWSER को यूज़ करते रहोगे और अपना डाटा जो है वो चाइनीज सर्वर को भेजते रहोगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं यही छोटी सी जानकारी देना चाहता था, और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों मिलता हूँ नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.
Subscribe कीजिए टेक्नो विकास चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।